आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार and welcome back to your own channel Dream Dose. आशा करता हूं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और जो ये कंडीशन है उसको आप फेस करते हुए आप अपने जो स्टडी है उसको आप कंटिन्यू कर रहे होगे। The most and most and most important thing is here, आपको घर पे रहना है, ठीक है, और आपको पढ़ते रहना है। इससे आप अपने जॉब के लिए भी प्रिपेयर कर पाओगे, आप सेफ भी रखोगे और अपने फैमिली को भी सेफ रख सकते हो, ठीक है। So without further delay, day 16, जैसा कि हमने आपको बताया था, दरोगा नथिंग एल्स, ठीक है, हर दिन आपको पढ़ना है। अगेन चलो स्टार्ट करते हैं विदाउट फर्दर डिले कि आज आपको क्या क्या पढ़ना है। आपको पूरा का पूरा वीडियो, पीडीएफ सब चीज प्रोवाइड किया जा रहा है, आपको बस पढ़ना है, ठीक है। अब हमारे पास टाइम है तो मैं एनसीईआरटी सार जो है उसको भी मैं खुद से डिकोड करूंगा, प्लस मैं आपको साइंस के लिए पार्ट भी पढ़ाते हुए, वीडियोस बनाते हुए आपके लिए चल रहा हूँ, ठीक है। तो हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, बस आपको अब पढ़ना है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हिस्ट्री का। हिस्ट्री का हम लोग ने काफ़ी पोर्शन कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। अब कुछ आप एक पोर्शन में आपको जो रिवीजन के लिए दे रहा हूँ, जो लास्ट आपने दो दिन में किया, आज उसको आप अच्छे से रिवीजन करोगे, प्लस कुछ पेजेस होंगे उसको करना है, मतलब आपको पीडीएफ्स करने जो हमने आपको प्रोवाइड किए, ठीक है, प्लस आपको वीडियोस देख लेने अगर कहीं आपको लगता है कि कोई चीज़ समझ में नहीं आ रहा है, मेरे जो वीडियोस, मेरे पीडीएफ, उसके बाद कुछ एनसीईआरटी सार के कुछ आपको पेजेस में दे रहा हूँ। ये एक समराइज है जिसमें आप जो बंगाल का विजय, जिसमें बक्सर और प्लासी का जो मैंने पीडीएफ दिया है वो आप पढ़ोगे। उसका वीडियो मैं नहीं शूट कर पाया, मतलब शूट किया था, रिकॉर्ड नहीं हो पाया, ठीक है, तो कोई बात नहीं है, आप उसका पीडीएफ पढ़ोगे, वीडियो बहुत जल्द आ जाएगा। उसके बाद आप मैसूर, ठीक है, एंग्लो मैसूर वार फिर से आप एक बार देखोगे उसका पीडीएफ, प्लस आप सिख, सिख के दसों गुरु के बारे में फिर से आप देखोगे, ठीक है। और ये चीज़ आपको समझ में आया तो सबसे पहले आप बंगाल विजय, ठीक है, बंगाल विजय जिसमें कि आप बक्सर ये सब पढ़ोगे, बक्सर, प्लासी, मीर कासिम, सिराज, सुआजुद्दौला, सिराजुद्दौला, ये सब आप पढ़ोगे, ठीक है। उसके बाद फिर से आपका मैसूर का वार, ठीक है, एंग्लो मैसूर वार, टीपू सुल्तान, ठीक है, हैदर अली पूरा का पूरा पढ़ोगे। उसके बाद आप सिख के दसों गुरु के बारे में आप पढ़ोगे। इसके वीडियो एंड पीडीएफ मैंने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया, आज फिर से मैं प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है, उसी के नीचे आज डाल दूंगा। उसके बाद आप ध्यान से समझना, पेज नंबर 53, पेज नंबर 52, ठीक है, पेज नंबर 52, पेज नंबर 53 और पेज नंबर 54। अब ये पेजेस आपको एनसीईआरटी सार में जाना है, जितना आपने पढ़ा है, ठीक है, जितना आपने पढ़ा है मेरे साथ ये, उसके आप वन लाइनर भी दिए होंगे, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी दिए होंगे, प्लस कुछ आ, विविध क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएगा जो आपको करना है, 52, 53 एंड 54, ठीक है। और ऊपर वीडियो एंड पीडीएफ जो हमने दिया उसको आप रिवाइज कर लेना, प्लस 49 एक और पेज नंबर करोगे, क्योंकि हमने आपको जो उत्तर मुगल काल था, लेटर मुगल था, वो मैंने काफ़ी आपको डिटेल में करवाया था, ठीक है, तो वो भी आप 49 पेज नंबर में कर लेना। यही आपको सिख गुरु के बारे में भी आपको जो वन लाइनर आए हुए क्वेश्चंस वो भी मिल जाएंगे। तो आज हिस्ट्री में क्या करना है, बंगाल वाला करोगे, ठीक है, मैसूर करोगे, सिख करोगे, ठीक है। उसके बाद 52, 53, 54 पेज नंबर करोगे और 49 पेज नंबर भी करोगे। अगर आपको टाइम मिलता है तो मराठा भी एक बार रिवीजन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, याद रहेगा। उसके बाद हम लोग आते हैं आपका, और एक चीज़ मैं बता दूं आपको ध्यान से कि हम आपके लिए वन लाइनर एक एक घंटा में रेगुलरली आपके लिए बोला हूँ, वो भी कॉन्टिन्यूअस, ठीक है। कॉन्टिन्यूअस मैंने आपके लिए एक घंटा से ज़्यादा ज़्यादा का मैंने वीडियो बनाया जिसमें आपको मैंने वर्ल्ड ज्योग्राफी करवा दिया, ठीक है। अब कल आपको मैंने इंडियन ज्योग्राफी का पूरा का पूरा डाला था। अगर आप वो सब नहीं देख रहे हो तो बहुत बड़ा मिस्टेक है, क्योंकि आपको एग्जैक्टली क्वेश्चंस वहीं से देखने के लिए मिलेंगे और उसी बेसिस पे आपको देखने के लिए मिलेंगे। और आपको ये भी पता चलेगा कि अगर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो कहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो वन लाइनर वाला सीरीज आप जरूर करते रहिएगा, ठीक है। तो अब हम लोग आते हैं ज्योग्राफी में, आज आपको क्या पढ़ना है, ठीक है। तो आज हम स्टार्ट करें आपका फिजिकल ज्योग्राफी, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं भौतिक, ठीक है। तो फिजिकल ज्योग्राफी में जो सबसे आज पहले आप पढ़ोगे वो पढ़ोगे आप हिमालय, ठीक है, हिमालय। तो हिमालय के जितने भी माउंटेन्स है आप उसके बारे में पढ़ोगे। नेक्स्ट एक और वीडियो आएगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा जो साउथ इंडिया में जितने भी माउंटेन, जैसे अन्नामुदी हो गया, अन्नामलाई हो गया, ये सब जितने भी है, सेवरॉय हिल्स हो गया। देखो, और वन लाइनर में सब चीज़ मैंने आपको करवाया है जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, तो प्लीज़ वन लाइनर मिस मत कीजिएगा। आज मैं फिर से मतलब जो इंडियन ज्योग्राफी का एक घंटे से ज़्यादा का वन लाइनर मैंने बनाया वो आप जरूर देख लीजिएगा। तो ये जो वीडियो आपको दे दिया जाएगा हिमालय, हिमालय के बारे में आप पूरा का पूरा पढ़ोगे, ठीक है, समझ में आया। अब देखो, आप पेज नंबर जितना मैं बोल रहा हूं उतना ही करना। पेज नंबर 6 से 7 में जाओगे, ज्योग्राफी वाले भूगोल वाला पार्ट में एनसीईआरटी सार में बस 6 से 7। और ये जो आपका 7 नंबर वाला जो पेज है, आप ध्यान से समझना जो बोलेगा, उसमें भारत का मैप बना हुआ है और उसमें बहुत ही बढ़िया से कम से कम 30 मिनट आप उसको देखना, उस मैप को अच्छे से एकदम बस देखना है, शांतिपूर्वक उसको बस देखना है। पहले वीडियो मेरा पीडीएफ पढ़ लेना, उसके बाद 6 से 7 पेज नंबर में जाओगे, 7 पेज नंबर में भारत का मैप बना हुआ है और उसमें माउंटेन रेंजेस दिए हुए, बहुत ही बढ़िया से दिया हुआ है। साउथ इंडिया का भी दिया हुआ है और हिमालय वाला भी दिया हुआ है, तो प्लीज़ उसको अच्छे से देखिएगा, बहुत सारे अच्छे अच्छे उसमें आ, तरीके से उसमें दिया हुआ है, बहुत ही अच्छा से, ठीक है। आप उसको बस उसको आपको नोट नोट करना है, मतलब दिमाग में उस चीज़ों को बसाना है पूरी तरीके से। और 6 और 7 में जितने भी वन लाइनर दिए वो भी आप कंप्लीट करोगे। ये ज्योग्राफी का भी मैं पार्ट बोल रहा हूँ, ठीक है। और प्लीज़ मैं वन लाइनर डाल दूंगा आपको, जितना भी वन लाइनर बन सकते हैं इंडियन ज्योग्राफी के जो मोस्टली बहुत बार पूछे गए, उसका भी मैं वीडियो आज फिर से डाल दूंगा आप लोगों के लिए, ठीक है, समझ में आया। <clears throat> चलिए उसके बाद हम लोग आते हैं आपका साइंस वाले पार्ट में, ठीक है। उससे पहले आप देखो, आ, ये तो आपने इंडियन ज्योग्राफी का बात किया, कुछ अब वर्ल्ड ज्योग्राफी से हम लोग बात करते हैं जो आपको करना है। सबसे पहले पड़ेगा जल डमरू मध्य, ठीक है, जल डमरू मध्य जिसको हम लोग बोलते हैं वाटर स्टेट, जैसे कि पाक स्टेट हो गया, गल्फ ऑफ मन्नार हो गया, डेविस स्टेट हो गया, <clears throat> ये सब आपको करना है। तो वाटर स्टेट, ठीक है, श्योर शॉर्ट यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो इसका है पेज नंबर आप कितना में करोगे, पेज नंबर 73 में, ठीक है, पेज नंबर 73 में, ठीक है। अब इसका भी वीडियोस आपको देखो, पहले तो आप क्या करना, मेरे वीडियोस देख लेना, ठीक है, जो मैंने ट्रिक से आपके लिए प्रिपेयर किया है, ठीक है। उसके बाद आप पेज नंबर कितने में जाओगे, 72 में भी जाओगे, ठीक है। उसमें आपको लेक्स एंड वाटरफॉल दिए। लेक्स एंड वाटरफॉल मतलब लेक जो होता है आपका जो झील है और आपके जो झरने हैं, ठीक है, वर्ल्ड लेवल पे, वर्ल्ड लेवल पे, ठीक है। तो पहले आप क्या करोगे, झील और झरने कर लेना, 72 पेज नंबर में दिया और 73 पेज नंबर में जल डमरू मध्य दिया है, ये आपको कर लेना है, ठीक है। इसमें लेक्स भी दिया होगा, जितने भी 72 और 73 पेज में दिया है आप जरूर कर लीजिएगा। और इनका मतलब पहले क्या जल डमरू मध्य भी करना है, ठीक है, वाटर स्ट्रेट करना है, उसके बाद आपका जो वर्ल्ड के झील है, ठीक है, और आपके जो झरने हैं वो भी आपको करना है। और ये सब फिर आप वन लाइनर में भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है, वन लाइनर जरूर कीजिएगा। और इसका मैं आपको वीडियो भी दे दूंगा ट्रिक्स वाला, ठीक है, जो मेरे वीडियोस होंगे वो भी वहाँ से भी पढ़ोगे, प्लस आप इसको N C E R T सार से 72 73 पेज नंबर पूरा कंप्लीट करोगे, ठीक है, समझ में आया। उसके बाद हम लोग साइंस में आते हैं, ठीक है। साइंस में आज आपको बस मेरे वीडियोस एक करने, ठीक है, वो है आपका मेटल। अब मैं क्या कर रहा हूँ कि जो एन सी ई आर टी सारे बायोलॉजी तो और साइंस वाला पार्ट है कि इंग्लिश वाले लोग को समझ में नहीं आ रहा है, तो हम उनको कन्वर्ट कर दिए। और अब मेरे हिसाब से मेरे द्वारा आपको एन सी ई आर टी सार का जो साइंस वाला पोर्शन है मैं वो आपको कर पाऊंगा, ठीक है। वन लाइनर तो कर पाऊंगा, प्लस उससे कितने फैक्ट्स और बन सकते हैं वो भी मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है। तो मेटल आज पर हो गया, मतलब धातु आज पर हो गए, ठीक है। इसका मैं वीडियो आपको डायरेक्टली दे दूंगा, प्लस पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। इसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है, ठीक है, बस मेरे वीडियो से पीडीएफ में आपको डिपेंडेंट रहना है इसके लिए, ठीक है, समझ में आया। तो ये हो गया। उसके बाद जो करंट अफेयर्स है उसके लिए आज अप्रैल का आज को आपको पीडीएफ दिया जाएगा, अप्रैल वाला पीडीएफ, ठीक है। और उसमें आपको 1 से लेके 6 अप्रैल तक आपको बस करना है, 1 से लेके 6 अप्रैल तक बेहतरीन कलेक्शन जो मैं पीडीएफ दे रहा हूँ बेहतरीन है, ठीक है। आपको बस 1 से 6 अप्रैल उसमें दिया होगा, वो बस आपको करना है, ठीक है, इतना समझ में आया। उसके बाद आप जैसा कि हमेशा करते हो, कहाँ से प्रैक्टिस सेट करते हो, मतलब मॉडल सेट करते हो, तो जीएस का आज क्या करोगे आप, 86 से किए थे तो 87 से लेके, ठीक है, 3 ऊपर, तो 87 से 3 हो गया आपका 90, ठीक है, 93 तक करोगे, ठीक है, 93 तक करोगे जीएस में, एक पेज पूरा का पूरा दिया होगा। और उसके इसको मैं धीरे धीरे बढ़ाऊंगा, ठीक है, अभी आपको एक एक पेजेस दिया हुआ है। उसके बाद 60 से लेके, ठीक है, 65 तक पाँच पाँच मॉडल सेट इसमें आपको करना है साइंस वाले में, ठीक है। ये कहाँ से है, तो स्पीडी का मैंने बताया था आपको जनरल साइंस और आपको एक जनरल स्टडी का आपको एक बुक लेना है, वहाँ से आपको ये करना है, ठीक है। तो पीछे जाना है, 87 से 93 जीएस वाला में मॉडल सेट लगाना है और 60 से लेकर 65 वाला आपको साइंस में लगाना है। तो ये है आपका हिस्ट्री, ये है आपका ज्योग्राफी, ये है आपका वर्ल्ड ज्योग्राफी, ये है आपका साइंस, ये है आपका करंट अफेयर्स और ये है आपका प्रैक्टिस सेट। बस इतना आज आपको करना है, ठीक है। घबराना नहीं है, लास्ट में आपको रिवीजन के लिए पूरा का पूरा टाइम मिलेगा, जैसे कि सैटरडे संडे या फ्राइडे तीनों दिन आपको टाइम मिलता है। तो अभी आप पूरा फुल फोकस होकर पढ़िए, जो नहीं होता है आप एंड ऑफ द वीक जो है आप इसको कर पाओगे। So thank you so much. और बस याद रखिएगा कि ये जर्नी आपने क्यों स्टार्ट किया था, क्यों दरोगा, नथिंग एल्स। जय हिंद।